अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए फ्रेंड्स, ठंडी आ गई है और गाजर की सीज़न भी आ गई है, तो आज हम बनाएंगे Gajar ki Kheer. गाजर का हलवा सब लोग बनाते हैं, लेकिन आज हम Gajar ki Kheer बनाएंगे जिसको बोलते हैं gajrela, जो बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनती है। तो चलिए शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक पैन गरम करेंगे और उसमें एक टेबलस्पून जितना घी गरम कर लेंगे। मैंने दो मीडियम साइज़ के कैरेट लिए हैं जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है और उसको हम तकरीबन चार पाँच मिनट के लिए अच्छे से घी में साथ में भून लेंगे, जब तक कैरेट का कच्चापन नहीं निकल जाता और उसमें से एक अच्छी सी खुशबू नहीं आ जाती, तब तक हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, तकरीबन हमारे चार पाँच मिनट हो गए हैं, हमारे कैरेट अच्छे से भून गए और खुशबू भी बहुत अच्छी आने लग गई है। इसको हम अब साइड में रखेंगे और एक बर्तन को हम गैस पे चढ़ाएंगे और गरम कर लेंगे और उसमें थोड़ा सा दो तीन स्पून जितना पानी डालेंगे। उसके बाद में हम दूध को ऐड करेंगे। पानी इसीलिए हमने डाला ताकि हमारा दूध चिपक ना जाए बर्तन में नीचे। और मैंने यहाँ एक लीटर तकरीबन फुल फैट दूध लिया है। दूध को मीडियम फ्लेम पे गरम करने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ दो तीन स्पून जितने चावल लिए थे जिसको मैंने आधा घंटा पहले मैंने भिगो के रख दिया था। मैंने यहाँ बासमती चावल लिए हैं, आप कौन से भी चावल यूज़ कर सकते हैं। और मैंने उसको थोड़ा सा मिक्सर ग्राइंडर में डाल के उसको दरदरा पीस लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से दरदरा सा पीस लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा दूध अच्छे से बॉईल हो गया है। अभी हम उसमें चावल ऐड कर देंगे और बीच-बीच में हम उसको मिक्स करते रहेंगे और चावल को तकरीबन 10 मिनट के लिए हम पकने देंगे। और साथ में मैंने यहाँ थोड़े से केसर के धागे डाले हैं, यह ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो मत डालिएगा। और आप इसमें चाहे तो थोड़ा सा केवड़ा भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। तो चलिए फ्रेंड्स, तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं और हमारे चावल भी अच्छे से पक गए हैं और हम उसमें साथ में अभी कैरेट को भी मिक्स कर लेंगे। कैरेट को ग्रेट करने के टाइम पे इस तरह से मेरी तरह मोटा-मोटा ही ग्रेट कीजिएगा, एकदम बारीक मत कीजिएगा। बारीक करेंगे तो बाद में कैरेट बिल्कुल भी नहीं दिखेगा, सारा गल जाएगा। इसीलिए थोड़ा इस तरह से मोटा-मोटा करेंगे तो हमारा कैरेट लास्ट तक भी अच्छे से दिखेगा हमारी खीर में। उसके बाद में थोड़े से Dry Fruits डालेंगे। मैं यहाँ थोड़े से चॉप किए हुए बादाम और थोड़े से काजू डाल रही हूँ। आप अपनी पसंद के कौन से भी Dry Fruits आप डाल दीजिएगा और कम ज़्यादा भी अपने हिसाब से डालिएगा। और थोड़े से हम गार्निश के लिए रखेंगे। मैं यहाँ तकरीबन एक कप जितना मिल्क मेड यूज़ कर रही हूँ और आधा कप जितना मैं यहाँ शुगर ऐड करूँगी। अगर आप चाहें तो सिर्फ मिल्क मेड भी यूज़ कर सकते हैं या फिर सिर्फ शुगर भी यूज़ कर सकते हैं।
ये देखिए आधा कप जितना मैं यहाँ शुगर भी ऐड कर दूँगी साथ में। मेरा यहाँ मीठा परफेक्ट हुआ था। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर दीजिएगा। आधा टीस्पून जितना इलायची पाउडर डालेंगे और अगर आप केवड़ा डालना चाहते हैं तो इसी टाइम पे एक स्पून केवड़ा भी आप डाल दीजिएगा। तकरीबन 15-20 मिनट तक हम अच्छे से पकाते रहेंगे हमारे गजरेले को। जब तक उसमें गाढ़ापन नहीं आ जाता तब तक हम उसको अच्छे से पकाते रहेंगे और हमारा गैस मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे, ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और मेरे बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारी खीर अच्छे से पक गई है और काफ़ी गाढ़ी भी हो गई है। ये ठंडा होने के बाद में और भी गाढ़ी होगी। तो बस इसी टाइम पे हम गैस को बंद कर देंगे और रूम टेम्परेचर में ठंडा होने के बाद में इसको हम एक दो घंटे के लिए फ्रिज में कोल्ड होने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, तकरीबन एक दो घंटे के लिए मैंने उसको फ्रिज में रख दिया था और ये बहुत ही अच्छी, देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है और इसका टेक्सचर भी कितना अच्छा परफेक्ट हुआ है। ये बहुत ही खाने में भी इतनी ही मज़ेदार बनी थी। आप ज़रूर एक बार बनाइएगा। और चलिए उसको सर्व करते हैं। ड्राई फ्रूट से डेकोरेट करेंगे और मेरे पास थोड़े से चांदी वर्क पड़े थे तो वो भी मैं थोड़े से लगा लूँगी, ये टोटली ऑप्शनल है। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत शुक्रिया और ये खीर ज़रूर बनाइएगा और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।